आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल तो देख लिया होगा। तो यहाँ पे आज मैं इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ Digital Rupee. तो रिसेंटली यहाँ पे RBI ने, जो हमारे बैंक है RBI बैंक ने, वो इस कॉन्सेप्ट को निकाला है, यहाँ पे देख पाएंगे आप लोग। तो यहाँ पे होता क्या है कि ये digital currency है, जैसे आपके फिजिकल रुपीज़ आते हैं, नोट्स आते हैं, उसके हिसाब से जिसमें सीरियल नंबर सीरियल नंबर वगैरह उसमें रहते हैं, सेम एज it is ये फंक्शन करेगा। अगर आप ये रुपीज़ किसी को भेजते भी हैं दूसरे को, तो वो भी आ, मतलब सेम सीरियल नंबर वगैरह दिखाएगा। तो वो डिजिटली है और ये ऑपरेट करता है, एक Digital Rupee है। तो यूपीआई नहीं है ये, एक Digital Rupee है, यूपीआई कम्प्लीटली डिफरेंट है इससे, तो इसको आप इसमें कंपेयर मत करें। तो यहाँ पे मैं इसके ऊपर अकाउंट बना के दिखाऊंगा आपको। तो ये अभी आ, सबके लिए अवेलेबल नहीं है, तो मैं यहाँ पे स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ आपको। तो अगर अभी देखिए मेरे को कोटक से आ, एक मैसेज आया है, तो आप यहाँ पे देख पाएंगे मैसेज आया कि Kotak invites you to participate in the pilot of the digital rupee issued by RBI to to download the app. तो यहाँ पे देखिए मेरे पास कोटक का अकाउंट है, तो उसमें मेरे को अभी रिसेंटली ये मैसेज आया, तो मैं इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। तो पहले मैं इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकता हूँ। तो आ, अभी जनरली क्या होता है, अगर आपको ये मैसेज वगैरह नहीं आया तो जितने भी बैंक हैं, आ, कोई भी बैंक ले लीजिए, तो वो Digital Rupee ऑफ़र करते हैं। अगर मैं ऐप स्टोर में चले जाऊँ, ऐप स्टोर में जाके दिखाऊँ आपको, तो यहाँ पे जैसे ही आप सर्च में टाइप करेंगे Digital Rupee, अब जैसे देखिए Digital Rupee टाइप करेंगे तो हर एक बैंक के अपना अपना एप्लीकेशन यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे RBI ने इसको लागू किया है, लेकिन सेम फंक्शनलिटी है जो भी बैंक है इसको ऑफर कर रही हैं, तो सबका एक ही फंक्शनलिटी है। तो अब मेरे केस में मेरे पास कोटक है, तो ये हर आ, मतलब हर एक इंसान के लिए काम नहीं करेगा। अभी तो ये फ़िलहाल कम्प्लीटली पब्लिक नहीं हुआ है, अब देखते हैं कि, आ, कब तक ये एनरोल हो जाएगा। तो अभी मेरे केस में देखिए मेरा कोटक का है, तो मैंने कोटक का अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे देखिए पहले से इंस्टॉल्ड है, तो मैं उस लिंक पे क्लिक किया जो मेरे को लिंक आया था, उस लिंक पे क्लिक करने के बाद मैं इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया। अब ओपन करता हूँ इसको, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे ये काम वगैरह करता है। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए एंटर पे क्लिक करता हूँ, जो भी टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे है मैं एक्सेप्ट पे क्लिक कर देता हूँ। एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद digital rupee is legal tender, तो यहाँ पे लीगली ये एक्सेप्टेबल है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए we are driving digital India with digital rupee and most making society less cash, तो यहाँ पे नेक्स्ट पे ऊपर क्लिक कर दें। उसके बाद देखिए any wallet can send and collect digital rupee, जो भी वॉलेट है अगर आपके पास तो Digital Rupee यूपीआई की तरह ही स्कैन वगैरह करके आप भेज सकते हैं, लेकिन ये यूपीआई नहीं है, uh, मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूँ। अब चलिए यहाँ पे मैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट करता हूँ। अब रजिस्ट्रेशन में देखिए मेरा जो एयरटेल का सिम है यहाँ पे देख पाएंगे, इस पर मेरा आ, कोटक का महिंद्रा बैंक का अकाउंट है, तो वो मैं यहाँ पे आ, मतलब सेलेक्ट करूँगा, क्योंकि दूसरे बैंक का मैं ट्राई किया हूँ, मेरे को जब तक ये मेल मैसेज नहीं आया है तो मैं बहुत सारे एप्लीकेशन ट्राई किया, नहीं हुआ। मैसेज आने के बाद मेरे को डायरेक्टली यहाँ पे वेरीफाई हो गया था, तो यहाँ पे मैं वेरीफाई कर लेता हूँ सिम। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे देखिए सिम वेरीफिकेशन हो गया, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे एक एम पिन बनाना पड़ेगा और उसके बाद फिंगरप्रिंट या थंब जो भी अनेबल करना चाहते हैं बायोमेट्रिक वगैरह कर सकते हैं। पिन जो ऐप में है लॉगिन करने के लिए सेट ऐप पिन के ऊपर क्लिक करता हूँ।
डालने के बाद मेरा देखिए फेस फेस आईडी वगैरह अनेबल हो चुका है। अब यहाँ पे मैं लीगल नेम यहाँ पे दूंगा, जो भी बैंक में है, आधार में है। तो यहाँ पे डालने के बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद choose the type of wallet, तो यहाँ पे देख पाएंगे इसमें ऑप्शंस नहीं है, तो आपको एनी हाउ कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना ही पड़ेगा। और उसके बाद देखिए सेट पिन फॉर वॉलेट, तो वहाँ पे हमने ऐप के लिए पिन बनाया था, तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका थंब प्रिंट या यही ले लेता है। तो यहाँ पे मैं वॉलेट के लिए बनाऊँगा। वॉलेट के लिए देखिए यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे मैं पिन डाल देता हूँ। तो मेरे केस में आप पिन नहीं देख पाएंगे क्योंकि ये स्क्रीन ठीक से रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, हम अपन पिन डाल के यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए ऊपर टॉप पे लिखा है सेट वॉलेट पिन। पिन डालने के बाद अब देखिए wallet profile and pin create हो चुका है हमारा। उसके बाद देखिए कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए proceed to complete your KYC। तो यहाँ पे के वाई सी मैंडेटरी है। आप जितने भी एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे ऐप से, अगर आपके पास बैंक है, आपको ये मैसेज आया है तो आप इजीली कर सकते हैं। अगर नहीं आया है तो आपका के वाई सी वगैरह होगा, फिर आप फिर आप एलिजिबल नहीं होंगे। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ये सबके लिए एनरोल नहीं हुआ है अभी, बहुत लोगों के लिए काम नहीं कर रहा है के वाई सी, ये सब के वाई सी वगैरह। तो मेरे केस में मेरे को ऑफर आया था तो मैं आ, क्लिक किया हूँ। तो उसके बाद देखिए कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये मेरे जो मोबाइल नंबर है जिस पे मुझे मैसेज आया था उससे अकाउंट वेरीफाई हुआ है, जो ऐप वेरिफिकेशन हो चुका है। उसके बाद देखिए ये फेच कर लिया है मेरा कोटक अकाउंट, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। उसके बाद मेरे केस में एक ही अकाउंट है, तो मैं यहाँ पे select this bank account click करूँगा और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा। नेक्स्ट ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए कार्ड डिटेल्स डालना है, तो मेरे कोटक बैंक का सिक्स डिजिट कोड लास्ट का डाल के यहाँ पे कंफर्म करना है कि ये मेरा ही बैंक अकाउंट है। तो यहाँ पे मैं ये सब डालने के बाद सबमिट के ऊपर क्लिक करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे आ, मेरे स्क्रीन पे ब्लैंक होगा क्योंकि ये स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि सिक्स डिजिट कार्ड नंबर देना पड़ता है आपको। जैसे यूपीआई में बैंक आप ऐड करते हैं तो वहाँ पे पूछता है एक टाइम के लिए। तो उसके बाद देखिए सबमिट के ऊपर क्लिक करता हूँ। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद हम लोग देखिए यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे होम पेज पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए गांधी जी का लोगो लगा हुआ है यहाँ पे, सॉरी लोगो बोल रहा हूँ, जो फोटो है यहाँ पे Reserve Bank of India का यहाँ पे ब्रांडिंग है, यहाँ पे Digital Rupee वॉलेट है। अब यहाँ पे ऊपर मेरा प्रोफाइल देख पाएंगे, मेरा नेम देख पाएंगे। अब यहाँ पे चार ऑप्शन है, सेंड कलेक्ट। तो सेंड कलेक्ट पे आ, कैसे रहेगा कि आपको बार कोड मिल जाएगा, तो आप बार कोड से पैसे सेंड कर सकते हैं। कलेक्ट करना चाहते हैं तो कलेक्ट पे दबाइए, बार कोड आपको दिख जाएगा। ऑपोजिट पर्सन को बोले स्कैन करने के लिए ये हो जाएगा। और दूसरा है, तीसरा है लोड और रिडीम। तो अभी मैं एक एक ऑप्शन आपको क्लिक करके दिखाता हूँ, ज़्यादा कुछ है नहीं इस ऐप में बताने के लिए, बहुत ही सिंपल इंटरफेस है। अब चलिए मैं पहले के पहले क्लिक करता हूँ सेंड के ऊपर। तो यहाँ पे देखिए मैंने सेंड को सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए यहाँ पे सेंड के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए शायद सेंड यहाँ पे काम नहीं करेगा क्योंकि पहले मुझे Digital Rupee यहाँ पे लेना पड़ेगा। तो अभी हम इसको स्किप करते हैं यहाँ पे लोड Digital Rupee. तो हम सेंड और कलेक्ट बाद में देखेंगे। आ, पहले हम चलते हैं लोड की तरफ। पहले हम लोड करेंगे जो अपना करेंसी है उसमें। तो लोड के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। अब लोड के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन मिलेगा आपको, कॉइन्स और नोट्स। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छा दिख रहा है ये, अगर मैं बोलूँ तो इंटरफेस यहाँ पे आ, बिल्कुल फिजिकल नोट की तरह ही दिख रहा है ये। तो यहाँ पे देखिए कॉइन्स में आप फिफ्टी रुपीज़ का, फिफ्टी पैसे का ले सकते हैं, वन रुपीज़ का। फ़िलहाल तो दो ही कॉइन है यहाँ पे। और नोट्स की बात करें तो हम लोग यहाँ पे देखिए टू रुपीज़ का नोट है हमारे पास, फाइव रुपीज़ का है, टेन रुपीज़ का है, और ट्वेंटी, फिर फिफ्टी, फिर हंड्रेड, फिर टू हंड्रेड, फिर फाइव हंड्रेड और टू थाउजेंड। तो यहाँ पे देखिए लास्टली देखेंगे तो यहाँ पे लास्ट टू थाउजेंड का नोट तक यहाँ पे आप नोट वगैरह ले सकते हैं। तो अभी मुझे आ, सही बोलूँ तो मुझे पता नहीं है कैसे ये काम करता है। अब देखिए ऊपर अगर आप स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे देखिए टू रुपीज़ ऐड हो गए, नीचे स्वाइप करेंगे तो ये डिडक्ट हो जाएगा। तो अपने हिसाब से अब जैसे कि आ, मुझे मान लीजिए टू रुपीज़ ऐड करना है तो टू रुपीज़ अपना ये है बेसिक, और फिर मैं फाइव रुपीज़ ऐड करूँगा तो सेवन रुपीज़ हो गए। कॉइन में मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, थ्री कॉइन सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो हमारा देखिए टोटल कितने हो गए, दो रुपीज़ का नोट हो गया, कॉइन्स हो गया और फाइव रुपीज़ हो गया। तो यहाँ पे देख पाएंगे। और अगर चाहिए तो मैं काम करता हूँ एक ट्वेंटी रुपीज़ का या टेन रुपीज़ का भी नोट मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ, फिफ्टी का या ट्वेंटी का। तो मैं यहाँ पे ट्वेंटी का ऐड कर लेता हूँ। तो टोटल थर्टी रुपीज़ हो गए हैं। अब यहाँ पे देखिए नीचे लोड Digital Rupee का ऑप्शन आएगा। आप जैसे ही वहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मैंने क्या क्या कॉइन सेलेक्ट किया है, यहाँ पे ऑप्शन आ गया है पूरे। यहाँ पे आप सेलेक्ट यहाँ पे देख सकते हैं, ये पूरे सेलेक्टेड ऑप्शन है डिस्क्रिप्शन में। अब नीचे डिस्क्रिप नीचे जो लोड ऑप्शन है अगर वहाँ पे वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा अकाउंट दिखाएगा यहाँ पे। तो मैं अभी फ़िलहाल मेरा अकाउंट ये यहाँ पे सेलेक्टेड है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और कंफर्म के ऊपर क्लिक करता हूँ। कंफर्म के ऊपर क्लिक करने के बाद फिर से आपको पूरी हिस्ट्री वगैरह दिखाएगा, क्या क्या कॉइन आप ले रहे हैं, टू रुपीज़ के, वन रुपीज़ के, वन नोट इतने हैं, वन नोट उतने हैं। तो ये पूरा फिजिकल नोट्स के साथ आता है। तो यहाँ पे देखिए हमारा सक्सेसफुली यहाँ पे हो चुका है। और उसके बाद देखिए लोड Digital Rupee के ऊपर हम नीचे टैप करेंगे। अब टैप करने के बाद यहाँ पे देखिए digital currency हमारा लोड हो चुका है विद इन ए सेकेंड, ज़्यादा कुछ टाइम वगैरह नहीं लिया। कोई भी पिन, कोई भी यूपीआई आईडी वगैरह ये नहीं पूछा। जैसे जनरली हम लोग कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो यूपीआई पिन डालना पड़ता है, ऐसा कुछ नहीं है। डायरेक्टली जैसे ही मैंने क्लिक किया यहाँ पे पिछले स्टेप में अगर मैं जाऊँ लोड Digital Rupee, तो यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो बहुत ही सिंपल सा इंटरफेस है। तो अब हम चलते हैं होम पेज पे, क्योंकि हमारा यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे देख पाएंगे रिसेंट ट्रांजैक्शन में मैंने यहाँ पे देखिए थर्टी रुपीज़ का यहाँ पे ट्रांजैक्शन किया हुआ है। तो यहाँ पे देख पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए सेंड कलेक्ट का ऑप्शन तो एज it is function करता है। तो अभी मैं देखता हूँ कि मेरे वॉलेट में पैसे हैं कि नहीं, जो थर्टी रुपीज़ यहाँ पे ऐड हुए हैं। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ऊपर टॉप पे देखिए व्यू वॉलेट है, व्यू वॉलेट का यहाँ पे जाके देखता हूँ कि मेरे को ये पूरा करेंसी वगैरह दिखा रहे हैं कि नहीं। जैसे वहाँ पे टैप करूँगा, टैप करते ही यहाँ पे देख पाएंगे आ, मेरा वॉलेट में दिखा रहे हैं टू रुपीज़ के वन नोट है, फाइव रुपीज़ के वन नोट है, ट्वेंटी रुपीज़ के वन नोट है। और यहाँ पे कॉइन्स की बात करें तो कॉइन्स में फिफ्टी पैसा का टू कॉइन्स है और यहाँ पे देखिए वन रुपीज़ का टू कॉइन है। तो यहाँ पे सक्सेसफुली मेरे को यहाँ पे पूरे नोट्स वगैरह दिखा रहे हैं। तो यहाँ से भी मैं डायरेक्टली इसको पे कर सकता हूँ, स्कैन कर सकता हूँ।
जो होम मेन्यू में ऑप्शन है, अगर हम होम पे जाएंगे, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे, तो होम में सेंड, कलेक्ट और लोड है, तो सेम चीज़ यहाँ पे फंक्शन करेगी। तो लोड हमने देख लिया और यहाँ पे देखिए सेंड एंड कलेक्ट, तो ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले सेंड के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, तो सेंड पे क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए मेरे को दो ऑप्शन है, एक है क्यू आर कोड, तो फ़ोन पे नंबर से भी कर सकता हूँ डिजिट, अगर मैं फ़ोन कॉन्टैक्ट्स वगैरह यहाँ पे एक्सेस दिया हूँ तो जितने भी मेरे अकाउंट रहेंगे यहाँ पे फ़ोन नंबर पे डायरेक्टली भेज सकता हूँ मैं, अगर उनके पास अकाउंट है तो Digital Rupee में। और सेकंड है क्यू आर कोड, तो क्यू आर कोड क्या होता है कि आप स्कैन करके भी जो थर्टी रुपीज़ है उनको भेज सकते हैं। तो अगर आपको लेने हैं पैसे तो वो भी देख सकते हैं। तो अभी देखिए करंट बैलेंस मेरा थर्टी है, तो मैं स्कैन और फ़ोन नंबर से दोनों ऑप्शन सेलेक्ट करके कर सकता हूँ। अब मैं फिर से बैक जाता हूँ, यहाँ पे देखिए कलेक्ट का ऑप्शन सेलेक्ट कर देता हूँ, जो सेकंड ऑप्शन है हमारा। कलेक्ट में आपको एक बार कोड मिल जाएगा, जैसे कि आप सेंड में देख रहे थे, तो कलेक्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे देख पाएंगे कि वो ऊपर टॉप पे मेरा वी पी आ रहा है, तो ये एक यू पी I D की तरह काम करता है। तो मैंने यहाँ पे इसलिए ब्लर किया हूँ क्योंकि यहाँ पे मेरा नंबर है, मेरा नंबर है और at the rate D R Kotak है, तो ये सबके लिए सेम होगा, D R Kotak at the rate. अब देखिए यहाँ पे मैनुअली आपको यहाँ पे एंटर करना है। अगर किसी से आपसे फिफ्टी रुपीज़ लेने हैं, रिसीव करने हैं, तो आपको फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे डालना है, जनरेट क्यू आर कोड के ऊपर क्लिक करना है और नीचे जो आपका है क्यू आर कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। अब इसको आप या तो शेयर कर सकते हैं या जो स्कैन ऑप्शन वहाँ पे देख रहे थे जो पीछे वाले में था, पे का ऑप्शन था, वहाँ पे स्कैन करके भी आप जो अमाउंट है ईजिली यहाँ पे भेज सकते हैं। तो ये सब ऑप्शंस हैं अगर आप Digital Rupee की बात करेंगे तो। हाँ, काफ़ी सिंपल सा इंटरफेस है, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे सेंड, कलेक्ट और लोड है। और रिडम की बात रही तो जैसे लोड फंक्शन करता है उसका ऑपोजिट आपको रिडम देखने के लिए मिल जाएगा। आप चाहें तो इसको फिर वापस जो करेंसी चाहिए आप सेल कर सकते हैं उसको और अपने अकाउंट में जो है पैसे ला सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा इंटरफेस है। तो ये सब चीज़ें हैं digital currency की, कैसे आपको भेजना है, कैसे आपको लोड करना है, कितने करेंसीज वगैरह होते हैं। तो अभी मेरे पास फ़िलहाल कोई और अकाउंट नहीं है जिसमें मैं आपको दिखा सकूं भेज के कि कैसे ये फंक्शन करता है, लेकिन सेम ही फंक्शन करेगा। आ, मैंने एक दो वीडियोस देखे हैं जहां पे बताया जा रहा है कि मतलब इस नोट के आ, जो करेंसी मैंने लिया है उसका एक सीरियल नंबर रहता है, वो सेम सीरियल नंबर आपके जिसमें भी ट्रांसफ़र करेंगे, जिसको भी ट्रांसफ़र करेंगे वो सेम सीरियल नोट जाएंगे ऑपोजिट पर्सन के पास। तो काफ़ी अच्छा आ, मतलब एक ऑप्शन लेके आई है एक एप्लीकेशन के साथ जो गवर्नमेंट है हमारी ये एक इनिशिएटिव ले रही है कि digital currency की तरफ मूव करने के लिए। तो काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है, आप ज़रूर जाके इसे इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आपके पास अप्रूवल है तो, सॉरी अगर मेल मैसेज या मेल आया है तो। तो अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है इससे रिलेटेड, तो आप ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में पूछिए। हमारा वेबसाइट मिल जाएगा, इसके बारे में मैं थोड़ी और डिटेल्स लिखा हूँ, उसके ऊपर आप जाके वो भी देख सकते हैं, पूरा स्टेप्स भी दिखाया हूँ कैसे आपको अकाउंट वगैरह बनाना है। तो ज़रूर हमें कमेंट करिए, कोई डाउट है तो डायरेक्टली हमको डीएम कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, फॉलो करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली हमको मैसेज कीजिए, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई दूंगा। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी है तो बने रहिए हमारे चैनल पे। हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।